आप सुन नहीं हैं काल्टरनल का भाग साथ तो मुझे फोन दो और मेरी छोटी नोटबुक भी अभी? हाँ तो कब? मैं मुस्कराया, ठीक है मैंने उन्हें फोन और उनकी छोटी नोटबुक दी जिसमें बाबा ने अपने अफगानी दोस्तों के नमबर लिखे थी उन्होंने ताहिरी का नमबर खोच कर फोन मिलाया वेर रिसीवर मेरे कान तक ले आये मेरा दिल गले तक आ गया जनलीमा जान? सलाम वालेकूं उन्होंने कहा? उन्होंने अपना परीचे दिया थोड़ा रुके बहुत बहतर हूँ शुक्रिया आपका आना बड़ी महरबानी थी उन्होंने कुछ समय तक सुना फिर सर हिलाया मैं इसे याद रखूँगा शुक्रिया जनलीमा जानल साहब घर पर है वो रुके शुक्रिया उनकी आँखे मुझे पर फिरी मैं किसी वज़ा से हसना चाहता था या चीखना मैंने अपने हाथ के गैंद बना कर उसे मूँ तक ले किया और उसमें दाद कड़ा दि बाबा अपनी नाख से दीरे दीरे हसे जनलीमा जनल साहब मैं आपके घर आ सकता हूँ ये एक इज़त की बात है हाँ बस ग्यारा बजे ठीक है तब तक खुदा हाफिस वे उठे हमने एक दूसरे को देखा मैं खिल-खिला उठा बाबा ने भी मेरा साथ दिया बाबा ने अपने बाल भीगोई और कंगी की मैंने उन्हें एक साफ सफेद शर्ट पहनने में मदद की और उनकी टाइबा दे बाबा इतने दुबले हो गए थे कि उनके कॉलर के बटन और उनकी गर्दन के बीच दो इंच खाली जगा बन गई थी मैंने उन सारी खाली जगों के बारे में सोचा जिने बाबा अपने पीछे छोड़ जाएंगे और मैंने किसी और चीज पर सोचना शोगिया वो नहीं गए हैं अभी नहीं और ये दिन अच्छी बाते सोचने का है उनके भूरे सूट का जैकेट जिससे उन्होंने मेरे ग्रेजुशिंग के दिन पहना था उन पर टंग गया है बाबा इंदरों कितने दुबले हो गए हैं मैंने आसीन मोड ले मैंने जुक कर उनके जूते के फीते बान दे ताहरी परिवा फ्रेमोंट के एक रहाइशे इलाके में एक मनजिला मकान में रहता था ये इलाका बहुत बड़े संख्या में अफगानियों के रहने की जगा के रोब में जाना जाता था इसमें आगे को निकली हुई खिड़कियां इड़लबा छट और सामने की तरफ साथ में लगा हुआ ब्रामदा था जिसमें मैंने गमलों में लगे हुए जरेनियम के फूल देखे जनर्र की भूरी वैन रहादरी में खरड़ी हुई थी मैंने फोर्ट से उतरने में बाबा की मदद की और बापस स्टियरिंग के पीछे सरकाया वो खिड़की पजुके घर जाओ, मैं तुम्हें घंटे में बुला लूँगा अच्छा बाबा, गुड लग मैंने कहा, वो मुस्क्रा है मैं वापस लोटने लगा मैंने पीछे देखने वाले शीशे में बाबा को देखा मैं ताहिरी की रहादरी में थोड़ा लंगडा कर चलते हुए बाब के रूप में अपना आखरी फर्स बूरा करने जा रहे थी मैंने अपने बाबा के बुलावे का इंतजार करते हुए अपार्टमेंट में अपनी बैठक को पामों से माप डाला पंधरा कदम लंबी, साड़े दस कदम चौड़ी अगर जनरल ने ना कह दिया तो अगर उन्हें मुझसे नफरत हो तो मैं रसोई तक जातर अवन की घड़ी देखता फोन दोपह के ठीक पहले बचा, बाबा थी ठीक, जनरल मांग गए है मैंने सास छोड़ी, बैड़ क्या मेरे हाथ काप रहे थी, मांग गए? हाँ, लेकिन सुरया जान उपर अपने कमरे में है पहले वो तुमसे बात करना चाहती है ठीक है? बाबा ने हिर्सी से कुछ कहा और फिर उनके फोन रखने पर डबर क्लिक की अवाज आई आमिर, सुरया की अवाज दी सलाम मेरे अबा ने हाँ कह दिया मैं जानता हूँ, मैंने कहा मैंने रिसीवर दूसरे हाथ में पकड़ा मैं मुस्कुरा रहा था मैं इतना खुश हूँ कि मैं नहीं जानता कि क्या कहूँ मैं भी खुश हूँ आमिर मैं यकीन नहीं कर सकती कि ये हो रहा है मैं है असा? हाँ मैं जानता हूँ सुनो, मैं तुम्हें कुछ बताना चाहती हूँ जो तुम्हें पहले जान लेना चाहेंगे मुझे परवा नहीं है कि वो क्या है नहीं तुम्हें जानने के जरूरत है मैं बातों को राज रखकर शुरुवात नहीं करना चाहती बलकि मैं खुद तुम्हें ये बताना चाहूंगे अगर तुम्हें ये बहतर लगे तो बताओ लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा दूसी तरफ लंबी चुपी रही जब हम वरजीनिया में रहते थे तो मैं एक अफगानी मर्द के साथ भाग के थी तब मैं 18 सार की थी विदुरी, बेबकूफ और वो नशा करता था हम करीब एक महीना साथ रहे वरजीनिया में सारे अफगानीस के बारे में बात कर रहे थे अबबा ने आखिलकार हमें खोज लिया एक दिन वो हमारे दरवाजे पर दिखाई दिये वो मुझे घर ले आए मैं हिस्टिरिकल थी, चीकती थी, चिलाती थी कहती थी कि मैं उनसे नफरत करते हूँ बाहर हार मैं घर आए और वो रो रही थी माफ करना, मैंने उसे फोन नीचे रखते हुए सुना उसे नाक साफ के सोरी, वो वापस आई और उसके आवाज भारी लग रही थी जब मैं घर आए तो मैंने पाया कि मेरी अम्मी को दौरा पड़ा था उनके चेहरे पर लकवा मार गया था और मैंने खुद को कसूरवार महसूस किया वो इसके लायक नहीं थी अबबा हमें इसके बाद जल्दी कैलिफॉर्निया लिया है इसके बाद चुपी चा गई अब तुम्हारे अबबा और तुम्हारे बीच कैसे बनती है मैंने कहा हमारे बीच हमीशा मत भीद रहे हैं अब भी हैं लेकिन अब मैं उनके शुक्र गुजान हो कि वे उस दिन मेरे लिया है सच मुझ मैं मानती हूं कि उन्होंने मुझे बचा लिया वो रुकी तो क्या मैंने जो तुम्हें बताया उससे तुम्हें कोई परिशानी है थोड़ी सी मैंने कहा मैं इस बात पर सच बोलने के लिए उसका ऐसान मन था मैं उसे जूट नहीं बोल सका मैंने कहा कि मेरा इफ्तिखार मेरा मन इसका बिल्कुल बुरा नहीं मानता कि वो एक मर्द के साथ रह चुकी है मुझे जिस बात ने थोड़ा प्रेशान किया था वो ये था कि मैं अब तक किसी औरत के साथ बिस्तर पर नहीं सोया था लेकिन मैंने बाबा को रिष्टे के लिए जाने को कहने से पहले हफ्तों तक सोचा था और सबसे आखिर में हमेशा मेरे सामने ये सवाल उड़ता था कि कैसे मैं या कोई भी किसी को उसके अतीत के लिए सजा दे सकता था क्या तुम्हें इससे इतनी प्रेशानी हुई है कि तुम अपना मन बदल सकते हो नहीं सुरेया इसकी दूर दूर तक कोई गुंचैश नहीं है मैंने कहा तुमने ऐसा कुछ भी नहीं कहा है जिससे कोई फर्क पड़े मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ और फिर से उसके आंसू फूट पड़े मुझे उससे जलन हुई उसका राज खुल गया था उसने उसे कह दिया था उसने उसका सामना किया था मैंने भी अपना मूँ खोला और मैं उसको करीब करीब भी बताने जा रहा था कि कैसे मैंने हसंग को धोका दिया था जूट बोला था उसे निकाल फैका था और बाबा और अली के 40 साल के रिष्टे को बरबाद का दिया था लेकिन मैं नहीं बता सका मुझे शक हुआ कि कई मायनों में सुरिया तहरी मुझसे बहतर इंसान थी उसमें मुझसे बढ़कर हिम्मत है अगली शाम जब हम लफ्ज के लिए बात पकी करने की रस्म के लिए तहरी परिवार के घर पहुँचे तो मुझे अपनी फोड सडक पर ही पार करने पड़ी उनकी रहादरी पहले से ही कारों से भरी हुई थी मैंने एक गहरे नीले रंगा सूट पहना था जिसे मैंने पिछले दिन बाबा को तहरी के घर से ले आने के बात खईदा था मैंने काया कि शीशे में अपनी टाई की चांच के तुम सुन्दर लग रहे हो बाबा ने कहा शुक्रिया बाबा क्या आप ठीक है क्या आप इसे कर पाएंगी कर पाऊंगा ये मेरे जीवन का सबसे खुशियों भरा दिन है आमेर उन्होंने कहा वो थके हुए अंदाज में मुस्कुराए मैं दरवाजे की दूसी तरफ की बात चीत हसी और धीमी बचता अफगानी संगीत सुन सकता था लग रहा था कि उस्ताद सरहंग की क्लासिक गजल बज रही है मैंने घंटी बजाई कोठरी की खिटकी के दवाजों से एक चेहरा जाका और गायब हो गया वो आ गए मैंने कौरत के अवाज सुने बात चीत बंद हो गए किसी ने गीत बंद कर दिया खानम तहरी ने दवाजा खोला सलाम अलेकूम उन्होंने चमकते हुए कहा मैंने देखा कि उन्होंने अपने बालों में घूंगरत काड़े थी और एक खूबसूरत लंबी काली पोशाक पहनी थी जब मैंने कोटरी में कदम रखे तो उनकी आँखे भराए तुम अभी घर में दाखिली हुए हो और मैं रो रही हूँ आमिर जान उन्होंने कहा मैंने उनके सर को चूम लिया जैसे बाबा ने पिछली रात मुझे करने को कहा था वे मुझे एक रोशनी से भर पूँ गलियारे से होते हुए बैठक में ले गई लकडी के पलो वाले खिडिकियों पर मैंने उन लोगों की तस्यूरे लगी देखी जब मेरा परिवार बनने वाले थे सजय हुए बालो वाली नौजवान खानम तहिरी और जनरल पीछे नियागरा फॉल्स है खानम तहिरी एक अंधीन पुशाक में जनरल पतले जैकेट और टाई में उनके बाल पूरे और काले थे लकड़ी के डोलर कोस्टर पर चड़ने को तया सुरया अपने हाथ हिलाते और मुस्कराते हुए सूरज उसके दातों पर चांदी के तार बिखीर रहा है पूरी फौजी वर्दी में चमकते हुए जॉर्डन के शहा हुसेन से हाथ मिलाते हुए जनरल का फोटो जाहिर शाह के एक तस्वीर बैटा करिब दो दरजन महमानों से भरी हुई थी वे दिवार से लगा कर रखी कहीं कुर्स्टियों पर बैटे थे जब बाबा दाखिल हुए तो हर कोई खड़ा हो गया हम कबने में आए बाबा धीरे धीरे चल रहे थे मैं उनके पीछे था हम महमानों से हाथ मिला रहे थे और उन्हें मुबारक बाद दे रहे थे जनर्र और बाबा गले मिले वे अब भी अपने भूरे सूट में थे उन्होंने एक दोसे की पीट पर हर्की थपकिया दी उन्होंने एक दोस्य को दबी आवाज में अदब से सलाम कहा जनरल ने मुझे पूरी बहों में पकड़ा और जान बुच कर मुस्क्राए मानों कह रहे हूं अब ये इसे करने का सही तरीका है बच्चे अफगानी तरीका हमने तीन बाब गालों को चुमा हम एक भरे हुए कमरे में बैठे बाबा और मैं जनरल और उनकी बीवी के सामने एक दूसरे के पास बैठे बाबा के सास और थोड़ी उखरने लगी थी और वे अपने रुमान से ललाट और सर से पसीना पहुँच रहे थे उन्होंने मुझे खुद को देखते हुए देखा तो बनारुटी तोर पर मुस्क्रा है मैं बिल्कुल ठीक हूँ रिवास के मुताबिक सुरेया वहां मौजूद नहीं थी इसके बाद छोटी मुटी बाचीत और योही कप्षप चलती रहे कुछ पलो बाद जनरल ने गला साफ किया तो कमने में चुक पी छा की हर एक आदमी अदब से उनके हाथों के तरफ देखने लगा जनरल ने बाबा की तरफ इशारा किया बाबा ने अपना गला साफ किया उन्होंने बोलना शूर किया तो वो बिना रुके कोई वाक्य पूरा नहीं बोल पा रहे थे वे सांस लेने के लिए बार-बार रुकते थे जनरल साहब खानम जमीला जान बड़ी नर्मी के साथ कहता हूं कि मेरा बेट और मैं हाज आपके घर आए हैं हाप हिजद्दार लोग खास और नामबर खांदानों से हैं और आप लोग आन और बान वाले खांदान से हैं मैं आपके लिए पूरे आतरा और बड़ी अदब के साथ आया हूं आपके परिवाय के नाम और आपके पुल्खों की याद के नाम वो रुकी उन्होंने सांस ली और अपनी बोहें साफ के आमिर जान मेरा एकलौता बेटा है मेरी अकेली आउलाद और वो मेरा अच्छा लड़का है मुझे उमीद है कि वो आपकी नजरों पर ख़ड़ा उतरेगा आप आमिर जान और मेरी इज़त बढ़ाए और मेरे बेटे को अपने परिवार में शामिल करें जन्नल ने नर्मी से सरहिलाया आपके बेटे और आप जैसे शक्स को अपने परिवार में शामिल करते हुए हम आपका स्वाकत करते हैं आपने हमारे घर पर आकर हमारी इज़त बढ़ाई है उन्होंने कहा आपकी शोहरत हमीशा बनी रहेगी मैं काबुल में आपका तारीफ दा था और आज भी हो हमारे और आपके परिवाय के मिलन से हमारी इज़त बड़ी है तुम्हें आमिर जान मैं तुम्हें अपने घर पर एक बेटे की तना अपनी बेटी के शोहर की जगा जगा दे रहा हो मेरी बेटी मेरे आँखो का नूर है आज से तुम्हारा द़ मेरा द़ होगा तुम्हारी खुशी हमारी खुशी होगी मैं उमीद करता हूँ कि तुम अब अपनी खाला जमिला को और मुझे अपने दूसरे माबाप कितना ही पाओगे और हमारी प्यारी सुरया जान और तुमारी खुशी के लिए मैं दूआ करता हूँ तुम दोनों के साथ हमारी दूआए है हर एक ने ताली बचाए और इस संकेत के साथ सबकी निगाएं गल्यारे की तरफ उठके ये वो पल था जिसका मैं इंतिजार कर रहा था सुरया दूसरे छोड़ पर दिखाए दी उसे लंबी आस्तिन और जरी के काम वाली चमकदार गहरे हरे रंग की रस्मे अफगानी ड्रेस बेहन रखी थी बावा ने मेरा हाथ पकड़ा दबाया खानम ताहरी के आसु फिर से बहने लगे दीरे दीरे सुरया हमारे पास आई उसके पीछे नौजवान रिष्टेदार और तो काई जुलूस था उसने मेरे अपबा के हाचों में अंत में वो मेरे साथ पैटी उसके आँखे जुकी हुई थी लोग वहाँ वहाँ करो थे रिवास के मताबिक सुरया के परिवार ने सगाई की दावत यानि शिरीनी खोरी रखी इसके बाद सगाई की मियाद शुरू होती जो कुछ महीनों तक चलने वाली थी इसके बाद बाबा के खर्च पर शादी होने वाली थी हम सब राजी थे कि सुरया और मैं शिरीनी खोरी के बगए शादी कलने हर एक कि उसकी बजह मालूम थी इसलिए असल में इसे किसी को कहना ने पड़ा कि बाबा बहुत महीनों तक रहने वाले नहीं थी जब शादी की तयानया चल नहीं थी तो सुरया और मैं कभी एक साथ बहार नहीं गये चुकि अभी हमारी शादी नहीं हुई थी और ना ही हमारी शिरीनी खोरी हुई थी इसलिए ये मुनासिब नहीं माना गया इसलिए मुझे सुरिया से मिलने बाबा के साथ तहरी परिवार के घर खाने पर जाना पड़ता था डिनर टेबर पर मैं सुरिया के सामने बढ़ता मैं कलपना करता कि मेरे सीने पर उसका सर रखना उसके बालों को सूंगना कैसे लगेगा कैसा लगेगा उसे चूमना और उससे प्यार करना बाबा ने औरूसी यानि शादी पर करीब 35,000 डॉलर खर्च की ये करीब करीब उनके जिन्दगी भर की पचत थी उन्होंने फ्रेमोंट में एक बड़ा अफगानी बैंकुर्ट हाल किराय पर लिया उस हाल का मालिक बाबा को काबुल से जानता था और उसने किराय में काफी रियायत दी बाबा ने चिलास यानि शादी के अंगुठियां खई दी उन्होंने हीरे के गंगुठी भी खई दी जिसे मैंने पसंद किया मैंने जैकेट और निकाह में पहनने के लिए रस्मी हरा सूट खई दे शादी की राज जो कुछ भी जोश खरोश परी तयानिया हुई थी उनके पीचे सबसे अधिक खानम तहरी और उनके दोस्तों की महनत और दुआएं थी उस रात के कुछ पल ही मुझे याद है मुझे अपनी निकाह याद है हम एक टेबल के चारो और बैठे थे सुरेया और मैंने हरी को शाके पहन लखी थी ये इसलाम का रंग है और साथ में ये बसंत और नई श्रुवात का रंग भी है मैंने सूट पहना था और सुरेया ने जो टेबल के पास बैठे अकेली औरत थी लंबी आस्तिनों वाला बुलका पहना था बाबा जनर ताहरी जो इस बाद जैकेट में थे और सुरेया के अने एक चाचा पीवा माज़ूद थे सुरेया और मैंने नजरे जुकाई हुए थे हम गंबीरदा से पूरे अदब के साथ केबल बगल से एक दूसरे को देख रहे थे मुल्ला ने गवाओं से सवाल के और कुरां के आयते पढ़े हमने अपने खुदा को गवा मांगा एक दूसरे को कबूल किया इसके बाद निकाह नामे पर दस्खत किये वरजीनिया से आये सुरेया के एक मामा शरीफ चांग खड़े हुए और अपना गला साफ किया सुरेया ने मुझे बताया कि वो अमेरिका में 20 साल से ज़्यादा समय से रह रह रहे थे वह आई एनस के लिए काम कते थे और उनकी भी भी एक अमेरिकी थी वो शायर भी थे फिर चिडियों जैसे चेहरे और नरम बालों वाले एक छोटे कत के इंसान थे उन्होंने सुरेया के नाम एक लंबी नजम पड़ी जिसे उन्होंने होटल के स्टेशनरी पेपर पर लिखा था वा वा शरीव जान जब उन्होंने नजम खतम की तो हर एक आदमी बोल उठा मुझे स्टेश के तरफ चाना याद है अब मैंने अपना जैकेट पहना हुआ था ढकी हुई सुरेया सफेद परी लग रही थी हमारे हाथ बंदे हुए थे बाबा मेरे करीब ही धीरे धीरे चल रहे थे जैनर और उनकी बीबी अपनी बेटी के करीब चल रहे थे हमारे पीछे-पीछे चाचाओं, मामाओं, चाचीओं, खालाओं और रिष्टे के भायों का जुलूस हौल में चल रहा था चैहक रहे महमानों का एक समुद्र था, वे कैमरे चमका रहे थे जब हम एक साथ धीरे-धीरे आगे बढ़ रहे थे तो सुरहिया के रिष्टे के एक भाय ने, शरीफ चांग के बेटे ने हमारे सिरो के उपर कुरान थामे रखा शादी का गीत आहिस्ता बोरो स्पीकर पर बज रहा था वही गीत, जिसे उस रात जब बाबार मैंने काबुल छोड़ा था माहे पर चेक पोस्ट पर वो रूसी फोजी गा रहा था सुभह को ताले में बन कर दो और चाबी कोई में फैक दो धीरे जाओ मेरे प्यारे चांद आहिस्ते जाओ सुभह के सूरज को पूरब में उगना भूल जाने दो धीरे जाओ, मेरे प्यारे चान, आहिस्ते जाओ मुझे सोफे पर बैठना याद है उसे स्टेज पर सिंगा संग कितना सजाया कहा था तीन सो चेहरे हमें देख रहे थे और मैंने सुरहिया का हाथ थाम रखा था हमने आइना मसफ की रस्म अधा की लोगों ने हमें आइना पकड़ाया और हमारे उपर एक चादर डाल दी ताकि हम अकेले एक दूसरी के चेहरे आइने में देख सके पल भार के लिए चादर के नीचे मिले आकेले पन में आइने में सुरहिया के मुसकान देखते हुए मैंने उसके कान में फुस फुस आते हुए पहली बार कहा कि मैं उसे प्यार काता था शर्म केक लाल महंदी उसके गालों पर खेलो थी चोपांग कबाब सोले गोश्ट थी अजाफरानी रंग के चावलों से भरी रंग ब्रंगी प्लेटे सजी थी मैंने अपने बीच बाबा को देखा मैं सोफे पर बैठे मुस्करा रहे थे मुझे पसीनी में भीगे वे लोग याद आये है याद है जो तबले की ताल पर तेज तेज खुमते हुए उचलते हुए एक खेरे में नाच रहे थे ये रवायती अत्तान नाच था और अगर ऐसा है तो उसने चादर के नीचे आयने में किसका चेहरा देखा होगा उसके हातों में मेंधी रचा हुआ किसका हात होगा रात के दो बज़े पार्टी बैंकेट हॉल से बाबा के अपार्टमेंट में चलिया आई एक बाब फिर चाय का दौर चला अपनी पूरी जिंदगी मैं मर्दों के आसपास रहा हूँ उस रात मैंने औरत की नर्मी के बारे में जाना सुरया नहीं यह राय दी थी कि वो मेरे और पापा के साथ रहेगी मैंने सोचा कि शयद तुम चौहो कि हम अपनी अलग जगा पर हैं मैंने कहा काका जान की बिमारी को देखते हुए उसने जवाब दिया उसके आँखे बता नहीं थी कि उस तरह से अपनी जिंदगी नहीं शोकी जा सकती मैंने उसे चौम लिया शुक्रिया सुरया ने अबबा की देखबाल में खुद को लगा लिया सुभा में वहें उनके लिए टोस्ट और चाय बनाती और बिस्तर से उठने में मदद करती वो उन्हें दर्द की दवाएं देती वो उनके कपड़े दोती और हर शाम उन्हें अखवारों का अंतर राश्रे पनना पढ़का सुनाती उसने उनका पसंदीदा खाना आलू शुर्पा बनाया हलाकि वे कुछ चम्मचों से ज़्यादा मुश्किल से ही खा सके वो उन्हें ब्लॉक में थोड़ी देर खुमाने के लिए ले चाती और जब वो बिस्तर पर पढ़ गए तो वो हर खंटे उनकी करवट बदलती ताकि उन्हें दर्द ना हो जाए एक दिन में फार्मेसी से बाबा की मारफीन लेने घर लोटा जैसी मैंने देवाजा बन किया मैंने सुर्या को जल्दी से बाबा की कंबल के नीचे कुछ सर्ड़काते देखा हे मैंने देख लिया, तुम दोनों क्या कर रहे थे? मैंने कहा, कुछ भी नहीं छूटी, मैंने भाबा को कंबल उठाया, ये क्या है? मैंने कहा, हाला कि जैसे ही मैंने वो चम्ने के जिल्दमडी किताब उठाई, मैं जान गया मैंने अपनी उंगलियां सुनहरी सिलाई पफिर है मुझे उस रात के आतिश बाजी याद आए जिस रात रहेम खान ने मुझे ये दी थी मेरे तेरवे जनम देंग की रात मुझे याद है कि किस तरह चिंगारी सरसरा थी और फिर आसमा लाल, हरे और पीले रंगे गुलदस्ते से भाजाता मैं यकीन नहीं कर सकती कि तुम इस तरह लिख सकते हो सुरया ने कहा बाबा ने तक्के पर से अपना सर उठाया मैंने इसे पढ़ने को कहा था उमीद है तुम्हे बुरा नहीं लगेगा मैंने सुरया को नोट बुक वापस कर दी और कमरे से बाहर आ गया मेरी रूलाई से बाबा नफरत करते है शादी के एक महिने बाद ताहिरी परिवा शरीफ और उनकी बीवी और सुरया की दूसी खानाएं हमारे घर रात के खाने पड़ाई सुरया ने पालक और भीड के कोश्ट वाला चावल बनाया था खाने के बाद हम समने ग्रीन टी ले और चार चार के ग्रूपों में ताश खेला सुरया और मैंने शरीफ और सुजी के साथ कॉफी टेबल पर खेला जिसके पास ही कोश पर बाबा उनी कंबर ओणे सुय हुए थी वे मुझे शरीफ के साथ मजाख करते हुए देख रहे थी वे सुरया और मुझे को आपस में अपने उंगलियां उल्जा कर क्हेलते हुए देख रहे थी वे मुझे अपने बालों से गलट को खीचते हुए देख रहे थे मैं उनके भीतर के मुस्कान को देख सकता था वो उन रातों में काबुल के आस्मान की दहां चौड़ी थी जब बेद मजनू ससराते और बागीची में जिंगुर के बोलने की आवाज परसर जाती आदी रात के ठीक पहले बाबा ने अपने बिस्तर पर जाने के लिए हमसे मदद मागी सुरेया और मैंने उनकी बाहें अपने कंदे पर रखी और अपने हातों को उनकी पीर के गर्द कस लिया जब हमने उन्हें बेठा आया तो उन्होंने सुरेया को बिस्तर के पास का लैम बुझा देने को कहा उन्होंने हम दोनों को जुखने को कहा और हमें चुमा मैं अभी आपकी मॉर्फिन और पानी लेकर आती हूँ काका जान सुरेया ने कहा हाज नहीं, आज राद दद नहीं है ठीक है? उसने कहा उसने उनका कंबल खीच दिया हमने दवाजा बंका दिया बाबा फिर नहीं जगे हैवार मस्जित की पार्किंग भर गई थी इमारत के पीछे घांस के नंगे मैदान में कारे और एस्यूवी की भीड भरी काम चिलाओ कातारी लगी हुई थी जगा पाने के लिए लोगों को मस्जित के तीन या चार ब्लॉक उत्तर में गारी लगाने पड़ रही थी मस्जित में मर्दों का हिस्सा एक बड़ा सा चौकोल कमरा था उसमें अफगानी गलीचे बिच्छे हुए थे अब पतली चटाईयां कतार में बिच्छे हुई थी लोगों ने अपनी चूते दर्वाजे के भाया खोले थे और वो कमरे में भरे हुए थे वे पैर मोडे चटाईयों पर बैठे थे एक मुल्ला माइक पर कुरां के सूर्थे पढ़ रहा था मैं दर्वाजे के पास बैठा था मरहूम के परिवार के बैठने का यही रिवास था जन्र ताहरी मेरी बगल में बैठे थे खुले दर्वाजे से मैं कारों के कतारों को भीतर आते देख रहा था धूप उनके शीशों पर चमक रही थी, लोग उनसे उतर रही थे, मर्थ काले सूट में थे, औरतें काले कप्रों में लिप्टी होई थी, उनके से पर रवायती सफिर हिजाब था, कुरान के आयते कमने में गुंजने के साथ ही, मुझे वो पुरानी कहानी याद आगे, जिसम बाबा ने बलूची स्तान में काले भालू से कुष्टी लड़ी थी, बाबा ने अपनी पूरी जिंदगी भालूं से लड़ाई लड़ी थी, उन्होंने अपनी नौजवान बीबी खो दी थी, उन्होंने खुद से एक बेटे को पाल पोस कर बढ़ा किया था, उन्हें अप दोर के बाद मातम मनाने वालों का एक समूँ खड़ा होता और जाते हुए मुझे तसल्ली दे जाता रसम के मुताबिक मैंने उनसे हाथ मिलाए उनमें से कईयों को मैं नहीं जानता था मैं नर्मी से मुस्कराया और उनकी तसल्ली के लिए उनका शुक्रिया दा किया मैं वे बाते सुनी, जो उन्होंने बाबा के बारे में कही, तही मायनी में घर बनाने में मेरी मदद की, हल्ला उन पर रहम करे, किसी ने मेरी मदद नहीं की और उन्होंने मुझे उदार दिया, मुझे काम दिलाया, मुझे तब मुश्किल से ही लोग जानते थे, मेरे लिए, म उन्हें सुनते हुए मुझे लगा कि मैं जो भी था और जितना भी था वो बाबा की वज़ा से था और उन निशानियों की वज़ा से था जो उन्होंने दूसरे लोगों पर छोड़े थे अपनी पूरे जिंदगी मैं बाबा का बेटा बना रहा अब बेच चले गए थे बाब अब और मुझे रास्ता नहीं दिखा सकते थे अब मुझे अपना रास्ता खुद खोजना था इस विचान नहीं मुझे डरा दिया इसके पहले कबरिस्तान के Muslimों वाले चोटे से हिस्से में मैंने बाबा को कबर में उतारे जाते देखा थे था मुला और दूसरे लोगे इस बाकी लोगों पर एक हिकारत भरी निकार डालते हुए उसे पढ़ने लगा। शुरू में मैंने लोगों को बेलचे भर-भर का कबर में मीट्रे डालते देखा। इसके बाद मैं चलाया। फिर मैं कब्रिस्तान के दूसरी तरफ चलाया। मैं रेड मेपर की छाओं में बैठ किया। मैं रेस्टरेंट खुला था। बाबा को पीछे छोड़ते हुए जिंदगी आगे बढ़ रही थी। कैसे हो बच्चे जनर ताहरीन ने कहा। मैंने कड़े दिल से काम लिया। मैंने उन आसूं से जीतने की कोशिश की जो सारा दिन मेरा पीछा करते रहे थी। मैं मैं सुरया को खुचने जाना हूँ। मैंने कहा। ठीक है। मैं मज़ित के औरतों वाले हिस्से की तरफ किया। सुरया सीडियों पर अपने अम्मी के साथ खड़ी थी। वहां कुछ और औरतें भी थी जिनने मैं उपरी तोर पर पहचानता था। वो मेरी शादी में आई थी। मैंने सुरया को इशारा किया। उसने अपने अम्मी से कुछ कहा और मेरे पास आई। क्या हम थोड़ा घूम सकते हैं? मैंने पूछा। जरूर। उसे मेरा हाथ पकड़ लिया। हम घुमावदार बजरी बिच्छी सड़क पर चलने लगे। जिनके किनारे नीची बार लगे हुई थी। हम एक बैंच पर बैठ कर। कुछ दूरी पर एक अधेर जोड़ा एक कबर के पास खुटुनों के बल बैठ कर डेजी फूलों का गुलदस्ता सिरहाने के पत्थर के पास रख रहा था। हम उन्हें देखने लगे। सुरया, मुझे उनकी कमी महसूस होगी। उसने अपना हाथ मेरी गोदुमी में रख दिया। बाबा की अंगुटी उसके उंगली में चमक रही थी। उसके पीछे मिशन बुलबार पर मैंने बाबा के मातम में आए लोगों को गाड़ियों से ज जल्दी हम भी चले जाएंगे और पहली बार बाबा बिलकुल अकेले रह जाएंगे। सुरया ने मुझे अपनी तरफ खीच लिया और आखिरकार मेरे आंसू निकल पड़े। चुकि हमने सगाई के बाद इंतजार नहीं किया था और फॉरण शादी कर ली थी। इसलिए मै जाना कि महीने में एक बार जनरल को माइगरेंग का भारी दौरा पड़ता है, जो करीब हफते भार तक चलता है। जब सिर्दर्द का हमला होता है तो जनरल अपने कमरे में चले जाते हैं, वो अपने कपड़े उतार का बत्तियां बुशाते हैं, दर्वाजा बंद कर लेते हैं और तब तक बहार नहीं आते जब तक दर्द खतम नहीं हो जाता। उस दोरन कोई भीतर नहीं जा सकता था और ना ही कोई दरवाजा खट-खटा सकता था। आखिर में वो फिर से अपना भूरा सूट पहने बहार निकलते। उनमें नींद की और चादरों की गंधवसी ह मैंने सुरया से जाना कि उसने जब से देखा है जनर्रल और मिसिस ताहरी को अलग-अलग सोते देखा है मैंने जाना कि वो नेरदई भी हो सकते हैं मिसाल के लिए जब मिसिस ताहरी उनके सामने कोडमा रखती तो वे उसमें से एक टुकडा काटते और आहा भर का तश्टरी सरका देते खानम ताहरी कहती मैं तुम्हें कुछ और बना देती हूं लेकिन वो उनकी बात को नजर अंदास कर देते और रूठ चाते तब वे रूठी और प्यास खाते इससे सुरिया को गुसा आ जाता और उसके अम्मी रोने लगती सुरिया ने बताया कि वो डिप्रेशन कम करने की दवाय लेते मुझे पता लगा कि उन्होंने अपने परिवार को सरकार से कल्यान के नाम पर मिलने वाले पैसे के भरोसे रख छोड़ा है और अमेरिका में कभी भी कोई काम नहीं किया वो कोई ऐसा काम करना अपने रसूख गिराना समझते हैं जोंकि हैसियत के आदमी के माकूल न हो इसके बज़ाए वो सरकार द्वारा जारी के गए चेकों को बुनाना अधिक पसंद करते हैं वो कभाड़ी बजार को महजिक शौक मानते थे जहां वो अपने साथी अफगानियों से मिलजूल सकते थे जर्नल मानते थे कि देर सबेर अफगानिस्तान अजाद हो जाएगा तब शाह की हुकुमत फिर से कायम होगी और फिर उनकी सेवाओं की जुरत पड़ेगी इसलिए रोज वो अपना भूरा सूट पहनते अपनी जेब गड़ी में चाबी देते और उस दिन का इंतजार करते मैंने जाना कि खानम ताहरी जिनने मैं अब खाला जमीला कहने लगा था एक समय काबूल में अपनी सुरीली आवाज के लिए मशूर थी हाला कि उन्होंने पेशेवर तोर पर कभी नहीं गाया लेकिन उनके पास प्रतिभा हुआ करती थी मुझे पता लगा कि वो लोग गीत, गजले और राग भी गा सकती हैं जो अमोमन मर्द गाया करते हैं लेकिन जनरल संगीत सुनने को जितना पसंग करते थे उतना गाने को नहीं उनके पास अफगानी और हिंदी गायको के कलासिकल गजलों के टेपों का अच्छा खासा संग रहता लेकिन उनका मानना था कि गाईकी का काम कम इजददार लोगों के लिए छोड़ दिया जाना चाहिए सुरिया ने मुझे बताया कि उसके अम्मी हमारी शादी के मौके पर गाना चाहती थी वो किवल एक गीत गाना चाहती थी लेकिन जर्नरल ने उन पर अपनी एक निगार डाली और मामला खतम हो गया खालाज जमीला हफते में एक बार लोटरी खिलती थी और रोज रात को जॉनी कर्संग का टीवी पोग्राम देखती थी वो अपना दिन भगीचे में अपने गुलाबो, जरेनियम, पोटेटो, वाइन और ओर्किट्स की देखबार करते हुई गुजारती जब मैंने सुरिया से शादी की तो फूलो और जॉनी कर्संग को थोड़ा परेका दिया गया मैं अब खाला जमीला को नहीं खुशी था, मैं उन्हें नहीं खुशी देता था जनरल के तोर तरीका अनुशासित और विभार को शलती, जब मैं उन्हें जनरल साहिब कहता तो वो मुझे कभी नहीं टोकते लेकिन इसके उलट खाला जमीला ने इसे कभी छुपाया नहीं कि वो मुझे कितना प्यार करती है मैंने उनकी बिमारियों की भियानक सूची सुनी जिसकी और से जन्रल ने कब से कान बंद कर रखे थे सुरिया ने मुझे बताया कि जब से उसके अम्मी को दौरा पड़ा था उनके दिल की हर एक फरफढ़ाट हार्ट अटेक थी जोडों का हर दर्द गठिया था आँख की हर फड़कन लखवे का एक और दौरा थी मुझे याद है कि जब खाला जमीला ने मुझे पहली बार अपने गले की सूजन का जिक्र किया था मैं कल स्कूल नहीं जाओंगा और आपको डॉक्टर के पास ले चलूँगा मैंने कहा था जन्रल इस पर मुस्क्राया बोले तब तुम्हें अपनी किताबों को उठा कर रखन देना पड़ेगा बच्चे तुम्हारी खाला की बिमारियों की सूची रूमी की शायरों जैसी है वो भी अनेक वॉल्यूम्स में आती है लेकिन बात महद इतनी नहीं थी कि उन्हें अपनी बिमारियों के बारे में बात करने के लिए कोई मिल गया था मुझे पक्का यगीन है कि अगर मैं राइफल उठा कर किसी को जान लेने जा रहा होता तब भी मेरे लिए उनके एकात प्यार में कमी नहीं होगी क्योंकि मैंने उनके मंग को उनकी सबसे गंभीर बिमारी से निजाद दिला दी थी मैंने उन्हें हर एक अफगान मा के सबसे बड़े डर से रहा दिला दी थी वो ये डर था कि कोई इजददा लड़का उनकी लड़की का हाथ नहीं मांगेगा क्योंकि बेटी पूरी जिंदगी बिना शोहर और बाल बच्चों के अकेले रहेगी हर एक औरत को शोहर की जुरत होती है बले ही वो उसके भीतर के गीतों को खामुश कर दे और सुरेया से मैंने जाना कि वजीनिया में क्या हुआ था हम एक शादी में थे INS के लिए काम करने वाले सुरेया के मामा शरीफ अपने बेटी की शादी नयवार्क में रहने वाली एक अफगानी लड़की से कर रही थी वो शादी उसी हॉल में हो रही थी जिसमें छे महिने पहले मेरी और सुरेया की शादी हुई थी हम महमानों की बीड में खड़े थे और दुलहं को दुले के परिवाय के अंगोटी कबूल करते देख रहे थे तब ही हमने तो अधियर औरतों को अपने आगे बाते करते हुए सुना कितनी प्यारी दुलन है? उसमें से एक ने कहा यह जड़ा देखो से कितनी मकबूल है चांद की तरह हाँ दूसी ने कहा और कितनी पाकिजा है इसका कोई बॉइफ्रेंड भी नहीं है मैं जानती हूँ मैं कहती हूँ उस लड़की नहीं उसकी फुफेरी बेहन से शादी नहीं करके अच्छा किया घल लोटते हूए सुरया फूट पड़ी है मैंने फूट किनारे करते हूए उसे फ्रेमोंट बुलवार्ट पर लगे स्ट्रीट लाइट के नीचे रुकावट के पास खड़ी किया ठीक है मैंने उसके बालों को पीछे करते हूए का किसे परवा है ये इतनी बे अन्साफी है वो चिलाते हूए बुली बस भूल जाओ उनके बेटे नाइट क्लब्स में लड़कियों के तलाश में जाते हैं उनके गल्फ्रेंड्स को बच्चा तह जाता है बिना शादी के उनके बच्चे हैं और कोई भी एक शब्द नहीं कहता हो वो बस मजे लूट रहे हैं क्योंकि वो मर्द है मैंने एक गल्ती की और अचा नहीं बताया है। सुरेया ने अपनी आखों प्रहात फिरते हुए कहा। लेकिन मेरे अब्बा ने उस रात बंदूग दिखाए थी। उन्होंने कहा था उसे कि उनके चैंबर में दो गोलिया है। ये एक उसके लिए है और खुद दूसरी उनके लिए अगर मैं गाह नहीं ल लगे। मैं असल में उनसे कहा था, मैंने चाहा था कि वो मर जाए। जब वे मुझे घर लाए तो मेरी अम्मी ने मुझे अपनी बाहों में जकर लिया। वो भी रो रही थी। वो कुछ कह नहीं थी। लेकिन मैं उनमें से एक भी बाद नहीं समझ पाए क्योंकि उनके शब जब मैं अपने बाल काट रही थी तो वो मुझे देख रही थे। मैंने हफ़तों तक घर से बाहर कदम नहीं रखा और जब मैं बाहर निकली तो जहां भी गई मेरी पीछे मैंने कानों फूसियां सुने और हर जगह इसकी कलपना की। ये चार साल पहले यहां से तीन हजार म नील दूर हुआ था और आज भी मुझे उसके बारे में सुनना पढ़ा है। भार में जाने दोने मैंने कहा। उसने ऐसी आवास की जो आधी रोने की थी और आधी हसने की। जब मैंने तुम्हें पहले दिन ये बात फोन पर बदाई थी तो मुझे पक्का यकीन था कि तु तुम कितने अलग हो। अब हम इस पर दुबारा कभी बात नहीं करेंगे। ठीक है। हाँ ठीक है। मैंने उसके गाल चुमे और गाड़ी स्टार्ट की। गाड़ी चलाते हुए मैं इस पर सोच रहा था कि मैं अलग क्यों था। शायद इसलिए कि मुझे एक मर्द नहीं प गानी बाप थे। वो एक उदार आदमी थे जो अपने ही कायदों पर चले। वो एक विद्रुही थे जिन्होंने उन रिवाजों को नकार दिया जो उन्हें अच्छे नहीं लगे और उन्हें अपनाया जो ने अच्छे लगे थे। लेकिन मैं सोचता हूँ कि सुरया के अत रूम वाले अपार्टमेंट में चले आए। ये अपार्टमेंट जर्नल और खाला जमीला के खल से कुछी ब्लॉक दूर था। सुरया के माबाप ने हमारे लिए घरेलू तोफो के रूप में एक बदामी रंका चमडे का कोच और मिकासा के बतंखे दे। जर्नल ने मुझे एक और तोफ़ा भी दिया, एक नया IBM टाइप रैटर। उसके डब्बे में उन्होंने फार्सी पर लिखा एक पोज़ा भी रखा था। हामे जान, उमीद करता हूं कि इस टाइप रैटर से तुम धेर सारी कहानिया खोजोगे। जर्नल एकवाल ताहिरी। मैंने बाबा की बोक्सवेगन बीच दी और उस दिन से लोट कर कबाड़ी बजार नहीं गया। मैं हाज जुमे कों की कबर पजाता और कभी-कभी उनके सिरहने के पत्थर के पास फ्रीशिया का ताजा गुलदस्ता पाता। मैं जान जाता कि सुरई अभी भाँ जा चुकी है। वो बिस्तर पर दाहिनी तरफ सोती और मैं बाई तरफ सोना पसंग करता। वो नरम तके पसंग करती और मुझे सक्त वाले पसंद आते। वो अपना सूखा खाना पसंग करती जैसे के स्नैक्स और दूद से भागती थी। जब शाम के छे बज़े सारे लोग चले जाते और छट तक सजा कर रखे गए और प्लास्टिक से ढखे सोफे वाला गल्यारों में पस्छाईयां रेंगने लगती तो मैं अपनी किताबे उठाता पढ़ने लगता। उस फनीचर गोदाम के पाइन सोल की महग से भरे दफतर से दफतर में मैंने अपना पहला उपन्यास लिखना शूर किया। सुर्य अभी अगले साल सांखो से स्टेट आगे और अपने अब्बा को खिचाते हुए टीचिंग विशर चुना। मैं नहीं जानता कि तुम अपनी पतिभा को इस तरह बरबात क्यूं कर रही हो। जन्नल ने एक रात खाने के दौरान कहा। जानते हो हमेजान कि उसे हाई स्कूल में एक ग्रेट छोड़का दूसरा कुछ नहीं मिला। वो उसकी और मुड़े। तुम्हारे जैसे जहीन लड़की को एक वकील, एक राजनीती विज्ञानी बनना चाहिए। और इंशालला, जब अफगानिस्तान अजाद होगा, तो तुम नया समीधान लिखने में मदद कर सकती हो। जब तुम्हारे जैसे जहीन अफगानी नौजवानों की जुरत होगी। तुम्हारे खांदां की शौरत देखते हुए, शयद वो तुम्हें कोई मंतरी ही बना दे। मैंने सुरया को मुश्किल से खुद को रोकते हुए देखा, उसका चेहरा तंग गया था। मैं एक लड़की नहीं हूँ अब्बा, मैं एक शादी शुदा औरत हूँ। इसके अलावा उन्हें टीचरों की भी जोद पड़ेगी। पढ़ा तो कोई भी सकता है। चावल और हैं क्या अम्मी। सुरया ने कहा। जब जनरल हेवार्ड में किसी दोस्त से मिलने के भाने चले गए, तो खाला जमीला ने सुरया को दिलासा देने की कोशिश की। बैठे रहें। इसका इंतजार करते हुए कि जब धूल बैठ चाएगी तो वो जाएंगे और जाकर अपने आली शान सरकारी पद्र पर दावा ठोक देंगे। पढाने में भले उतना पैसा नहीं मिले लेकिन मैं यही करना चाहती हूँ, मुझे इसी से प्यार है और बहराल यह खेरात पर पलने से तो बहतर ही है। अगर कभी उन्होंने तुम्हें यह कहते सुन लिया तो वो तुमसे कभी बात नहीं करेंगे। फिक्र मत करो, उसने अपनी नैपकेन तश्टरी में उछाल दी। मैं उनके बेश किमती एहंकार को चोड नहीं पहुँचाऊंगी। 1988 की गर्मियों में सोवियत संग के अफगानिस्तान छोडने से 6 महिने पहले मैंने अपना पहला उपन्यास पूरा किया। अफधाने से मोडे हुए उपन्यास को चूमा अखाला जमीला ने जित की कि हम इसे कुरां के भीतर रखें। उन्होंने मुझे बताया कि वो मेरे लिए नजर करने जा रही है। इसका मतलब था कि उन्होंने मनत मांगी थी कि मेरी किताब मंजूर हो जाने पर वो एक भेड जिवा करके गरीबों में बटवा देंगी। प्लीज खाला नजर नहीं। मैंने कहा। मैंने उनका चेहरा चूम लिया। बस जकात दे दीजी। किसी जरुतमन को रकम दे दीजी। ठीक है। भेड की जान मत लीजी। चेह महीने बाद मार्टिन ग्रीन वार्ट नाम के एक आदमी ने न्यू यॉर्क से मुझे फोन किया। और मुझे बताया कि वो मेरा एजेंट बनना चाहता है। ये बाद मैंने केवल सुरैया को बताए। बस इसलिए कि एक एजेंट होने का मतलब ये नहीं था कि उपन्या बेच लेता है तो हम जशन मनाएंगे। जर्नल किसी औरत के शुराप पीने को मनजूरी नहीं दे सकते और सुरैया उनके मौझूदगी में कभी नहीं पीती। मुझे तुम पर बहुत नाज है। उसने मेरे गिलास तक अपने गिलास लाते वे कहा। काका भी तुम पर बहुत नाज करते। मैं जानता हूँ। मैंने कहा। मैं बाबा के बारे में सोच रहा था। मैं चाहा रहा था कि वो मुझे देख सकते। बाद में उसरा सुरया के सोचाने के बाद शिराब पीने के बाद उसे हमीशा नीद आने लगती थी। मैं बालकनी में खड़ा था और गण्मियों की ठंडी हवा सीने में भर रहा था। मैंने रहीम खान और उस चोटे से पुलजे के बारे में सोचा जिसे उन्होंने मेरी पहली कहानी पढ़ने के बाद मेरी हिमायत में लिखा था और मैंने हसंग के बारे में सोचा किसी दिन इंशालला आप एक बड़े लेखाग बनेंगे एक बार उसने कहा था और पूरी दुनिया में लोग आपकी कहानिया पढ़ेंगे मेरी जिन्दगी कितनी अच्छी थी मेरी जिन्दगी में कितनी खुशिया थी और क्या मैं इन में से एक के भी लायक था उपन्यास अगली साल 1989 की गर्मियों में जारी हुआ और परकाशक ने मुझे पांट शेहरों के दौरे पर भीजा मैं अफगानी ब्रादरी में चोटा सा सेलेब्रेटी बंग गया उस साल सोवियत संग अफगानिस्तान से पूरी तरह भाहा निकलाया इसे अफगानियों के लिए खुशी का मौका होना चाहिए था इसके बचाए जंग छड़ गय इस बार ये जंग अफगानियों के बीच में ही छड़ी थी अफगानी मुझाहिद दीन नजिब उल्ला की सोवियत कटपुतली सरकार के खिलाफ लड़ाई थे इस बीच अफगानिस्तान से भाग कर लोगों का पाकिसान में पना लेना जारी था इस साल शीत युद खतम हुआ था इसी साल बल्लेंग के दिवार गिरी थी ये तियान मन चौक का साल था इन सब के बीच अफगानिस्तान को भुला दिया गया और जन्न तहरी अपनी घड़ी में चाबी भरते रहे उनकी उमीदें सोवियत संग के जाने के बाद उठखड़ी हुई थी यही वो साल था जब सुरही और मैंने बच्चे की कोशिशे शुरू करी बाब बनने के ख्याल ने मेरे भीतर भावनाओं के भवर को जनम दिया मैंने पाया कि ये एक ही साथ डराने वाला, ताकत देने वाला, चुनोती से भरा और आनन्द से भरबूर था मैं जानना चाहता कि मैं कैसा बाब बनूगा मैं बस बाबा कितना बनना चाहता था और मैं उनके जैसा नहीं भी बननना चाहता था लेकिन एक साल बीद गया और कुछ नहीं हुआ, हर महिने सुरह या निराश होती जा रही थी, हर महिने वो पहले से ज़्यादा बेकरार और चिटचिड़ी हो रही थी, उन्हीं दिनों खाला जमीला भी बच्चे के बारे में खुल का बाते करने लगी थी, जो पहले वो इशा संबंदों का जिक्र करना होता, बले ही उस मर्द के साथ चार साल पहले उनकी बेटी की शादी हो चुकी हो, लेकिन जब खाला जमीला हमें बच्चों के साथ छेड़ दी, थो उनके आँखे भी खिल-खिला उठती, कभी-कभी इसमें थोड़ी देर हो जाती है, एक रात मैं लिखाते हैं? आप इस पर सवार हो जाएं? उन्होंने हमारे लिए की योजना बनाई, पहले मेरी जाच होनी थी, मर्दो के बारे में असानी होती है, उन्होंने महोगनी के डेस्क को अपने उंगलियों से थप-थप आते हुए कहा था, मर्दो की नली की प्लम्बिंग उनके दिमाग की त मिंग वाला के साथ सुनाते हैं? हम खुश किस्मत हैं, सुरया ने कहा, डॉक्टर रोजीन हसे, कुछ-कुछ इमानदार हसे, उन्होंने मुझे एक लैब स्लिप और एक प्लास्टिकर डबबा दिया, सुरया को उन्होंने कुछ खूं के समानने चांच लिके, हमने हाथ मिला है, आपको कामिया भी मिले, हमारे निकलते समय उन्होंने कहा, मैं बेदाग निकलाया, अगले कुछ महिनों में सुरया जाच के कलंक से गुजरी, सुबह सुबह बिस्तर से उठने और कुछ खाने पीने से पहले उसका तापमान लिया गया, हर एक हार्मों के लिए खूं की जाच की गई, पेशाप की जाच हुई, सर्विकर म्यूकस टेस्ट नाम की कोई जाच हुई, अल्टर साउंड हुआ, खून और पेशाप की और जाच हुई, सुरया हिस्टेरोस्कोपी से गुजरी, डॉक्टर रोजे ने सुरया के गर्ब में दूर्बिन डाय का जाच की, उन्हें कोई खड़ाबी नहीं मिली, नलोकी फिटिंग तो ठीक है, अपने लेटेक्स के दस्ताने उता आते उन्होंने एलांग किया, मेरा मन किया कि वो इसे कहना बंद करे, हम कोई बातरूम नहीं थे, जब जाच पूरी हो गई, तो उन्होंने कहा कि वो नहीं बता सकते क कि हमें बच्चे क्यों नहीं हो रहे, और जाहिर है ये उतना गयर मामूली नहीं था, उन्होंने बताया कि कभी-कभी ऐसा भी होता है कि बच्चे नहीं होने की वज़ा समझ में नहीं आती, इसके बाद इलाज की भारी आई, हमने कलोमिफेन नाम की एकतबा आजमाई, सुर Fertilization की तरफ से बिनर्मता से भरी हुई एक छिट्टी हासिल हुई, जिसमें हमें good luck कहते हुए बताया गया कि ये white row fertilization में आने वाला खर्च अदा नहीं कर पाएंगे, मुझे उप अन्यास के लिए advance के रूप में जो रकम मिली थी, उसे हमने इस पर खर्च किया, IVF बेहत लंबा था, हम पूरे समय तनाव में रहे, आखेकार ये भी मायूसी और नाकामी पर खतम हुआ, कई महीनों तक बेटिंग रूम में बैठ कर, good housekeeping और reader's digest जैसी पत्रिकाएं पढ़ते हुई, इंतिजार करने के बाद, कागस के अंधीं गाउनों और नीली रोशनी में चमकते ठंडे, रोगानों मुख जाच कशों के बाद, अजनभी डॉक्टर से बार बार अपने यौन जीवन की हर एक ब्योरे बताने की तोहिनों के बाद, इंजेक्शन्स, जाचों और नमूनों के सिलसिले के बाद, हम वापस डॉक्टर रोजीन और उनकी ट्रेनों के पास लोट सुरेया ने अपने माबाप को ये खबर डॉक्टर रोजीन के हां से लोटने के बाद हफते के आखिर में थी, हम ताहिरी परिवाल के पिछवाडे में कुर्सियों पर बैटे थे और बुनी हुई मचली खाते हुए धही पी रही थे, ये 1991 के माच की सांच थी, खाला जमीला के गुलाब और अपने नए हनी सकल के फूलों में पानी डाला था, उनकी खुशबू बुनी हुई मचली की खुशबू के सांच घुल में रही थी, पहले ही दो बार वे सुनईया के बालों को प्यार करने उसकी कुर्सी के पीछे जा चुकी थी, खुदा बहतर जानता है ब दॉक्टर ने कहा है कि हम गोद ले सकते हैं, जनर ताहिरी का सर इस पर जटका खा गया, उन्होंने तंदूल का धखकन मन किया, क्या कहा दॉक्टर ने, उसने कहा कि यही एक उपाय है, सुरयया ने कहा, हम घर पर गोद लेने के बारे में बात कर चुके थी, सुरयया इसको साथ नहीं दे सकती, मैंने हमीशा सपना देखा है कि मैंने उसे बहों में ले रखा है, कि उसे मैंने नौ महीने तक अपना खून पिलाया है कि मैं एक दिन उसके आखोंगी और तुम्हें या खुद को देखकर हैरान रह जाओंगी, कि मेरा बच्चा बढ़ा होगा, वो तुम्हारी या मेरी तरह मुस्क्राएगा उसके बिना, क्या ये बुरी बात है? नहीं मैंने कहा, क्या ये मेरी खुदगर्जी है? नहीं सुरया, क्योंकि अगर तुम सचमुच ऐसा करना चाहते हो? नहीं, मैंने कहा, अगर हम ऐसा करने जा रहे हैं तो हम इसके बारे में कोई भी संदे नहीं होना चाहिए और हम दोनों को ही इसके लिए राजी होना चाहिए, बरना बच्चा गोद लेना मुनासिब नहीं होगा उसे खिड़की पर सर्टिका दिया और बाकी रास्ते कुछ नहीं बोली अब जनरल उसकी बगल में बैठे बच्चे, ये गोद लेना ऐसी चीज़े, मुझे उतना यकीन नहीं है कि ऐसी चीज़े हम अफगानियों के लिए है सुरेया ने मेरी तरफ उकता कर देखा रहा आह बरी दूसरी बात ये है कि वो बड़े होते हैं तो जानना चाहते हैं कि उनके कुदरती माबाप कौन है उन्होंने कहा तुम उन्हें दोश भी नहीं दे सकते कभी-कभी ऐसा भी होता है कि जिन्हें तुम इतनी मेहनत से पाल पोसकर बड़ा करते हो वो उन लोगों की तलाश में घर तक छोड़ देते हैं जिन्होंने उन्हें जिन्दगी दी थी खून एक ताकतवर चीज है बच्चे ये बात कभी मत भूलो मैं इस वरब और बात नहीं करना चाहती अबबा सुरेया ने कहा मैं एक बात और कहूंगा मैं बता सकता हूं कि वो अपने हमले तेज कर रहे थी हम अब जन्रेल का छोटा सा भाशन सुनने वाले थी यहां आमिर जान को लो हम सब उसके अबबा को जानते हैं मैं जानता हूं कि काबूल में उसके दादा और उनके पहले उसके पर दादा क्या थे अगर तुम पूछो तो मैं यहां बैठे बैठे उसके पुर्खों की पीडियों के बारे में बता सकता हूं इसलिए जब उसके अबबा खुदा उन पर रहम फरमाए रिश्टा मांगने आये तो मैं जरा भी नहीं हिचका और मेरा या किंग करो उसके अबबा तुम्हारा हाथ मांगने को राजी नहीं हुए होते अगर वो नहीं जानते कि तुम किंग की उलाद थी खुण एक ताकतवर चीज है बच्चे और जब तुम गोद लेते हो तो तुम नहीं जानते कि तुम किस का खुण अपने घर में लेकर आ रहे हो अब अगर तुम अमेरिकी होते तो कोई फर्क नहीं पड़ता लोग यहां प्यार के लिए शादी करते हैं यहां खानदान और पुर्खों के नाम के बारे में कोई नहीं पूछता इसी तरह वो गोद भी लेते हैं बच्चा तंद्रुस्त हो तो वो खुश रहते हैं लेकिन हम अफगान है बच्चे मचली बन गई है क्या सुरया ने कहा जनर्ट ताहिरी के आँखे उस पर ठेके उन्होंने उसके घुटनों पर थपता पाया बस खुश रहो तंद्रुस्त रहो तुम्हारा शोहर इतना अच्छा है तुम क्या सोचते हो आमिरजान खाला जमीला ने कहा मैंने अपना चश्मा पत्थर पर रखा जहां उनके जिरेनियम की कतारों से पानी टपक रहा था मैं सोचता हूँ कि मैं जनर्रल साहब से सहमत हो निश्चिन्त होकर जनर्रल ने सही लाया और फिर से तंदूर के पास चले गए बच्चा गोद नहीं लेने की हमारी अपनी अपनी वजह थी सुरिया की अपनी जनर्रल की अपनी मेरी वज़ा ये थी कि मैंने जो कुछ किया था उनकी वज़ा से शायद किसी ने कहीं मुझे बाप बनने से मर्हूम कर दिया था शायद ये मेरी सजा थी और इस वज़ा से ये जायज थी हो सकता है उसकी कोई और मर्जी हो खाला जमीला ने कहा या शायद उसकी मर्जी नहीं थी कुछ महीनों बाद मेरे दूसरे उपन्यास के अडवांस से सैन फ्रांसिस्को के बरनार हाइट्स में हमने दो बेडरूम वाला एक सुन्दा सा विट्टोरियन मकांग खई लिया इसकी छत नूकली थी, इसके फर्श मजबूत लकडी के बने थी और एक छोटा सा पिछवाड़ा था, जिसके आखिर में धूप खाने के लिए का टारी थी और आंग जलाने के लिए फायर पिट लगे हुई थी जनरल ने डेक की मरमत करने और दिवारों को पेंट करने में मेरी मदद की खाला जमीला उदास हो गई, क्योंकि अब हम करीब घंटे भर उनसे दू जा रहे थे खासत और से इसलिए क्यों नहीं लगता था कि सुरहिया को उनके प्यार और सहरे की जरुरत थी वे इस बात से अंजान थी कि उनकी नेक नियत लेकिन जरुरत से ज़्यादा हमदर्दी की वज़ा से सुरहिया वहां से दूर आना चाहती थी कभी-कभी सुरहिया मेरी बगल में सो रही होती और मैं बिस्तर में पड़ाद आवाजे को हावा से खुलते और बंध होते सुनता रहता मैं आंगन में छींगरों के आवाज सुनता मैं सुरहिया के गर्ब के खालीपन को करीब-करीब महसूस करने लगा था मानो ये कोई जिन्दा सांस ले रही चीज हो वो खालीपन हमारी शादी शुदा जीवन में हमारी हसी में और हमारी प्यार में रिसाया था और देल गई रातों में हमारे कमरे में अन्धेरे के बीच में मैं महसूस करता कि ये सुरया के भीता से उठ रहा है और हमारे बीच जगा बना रहा है वो हमारे बीच सो रहा है मानो वो अभी अभी पैदा हुआ कोई बच्चा हो मैंने फोन रग दिया और उसे देर तक घुरता रहा अफलातून ने जब मुझे भॉंक कर चुकाया तब जा कर मुझे हैसास हुआ कि कमरे में कितनी चुपी थी सुरिया ने टीवी के आवाज बंका दी थी तुम बिमार लग रहे हो आमिर उसने कोच पर से ही कहा था उसके पैर एक फटे हुए तके में धसे हुए थी टीवी पर मिनेसोटा में भीडियों के दुख पर PBS का खास प्रोग्राम आ रहा था सुरिया आधा उसे देख रही थी और आधा अपने समर्ड स्कूल के क्लास के बच्चों के निबंदों को सुधा रही थी अब वो इस स्कूल में पिछले 6 साल से पढ़ाने लगी थी बोट बैटी तो अफलातूं कोच से नीचे कूद गया जर्नल ने हमारे इन प्यारे से स्पेनियल कुट्टे को ये नाम दिया था प्लैटो को फार्सी में अफलातूं कहते हैं इस नाम के बारे में उनका कहना था कि अगर आप देर तक कुट्टों की काली आँखों में देखेंगे तो आप पक्के तोर पर पाएंगे कि वो बुद्धी मानी भरी बाते सोच रहा है अब सुरया की ठोड़ी के नीचे जरासी चर्वी दिखने लगी है बस जरासी पिछले दस सालों ने उसके कूले के घुमावों को और मासल बना दिया है उसके कोईले जैसे काले बालों की रांख की कुछ लकीरे खीच दी है लेकिन उड़ने को तयाच चिडियों जैसे उसकी भौई और पुराने अर्बी की लिखावटों जैसे हलकी सी मुड़ी हुए उसकी नाग के साथ अब भी उसका चेहरा शहजादियों जैसा लगता है तुम बिमान लग रहे हो सुरया ने धुराया उसने काग्जों का पुलिंदा टेबल पर रख दिया मुझे पाकिस्तान जाना पड़ेगा पाकिस्तान? वो खड़ी हो गई रहीम खान बहुत बिमार है उन शब्दों के साथ मेरी पीतर कोई मुठी तनी वो काका के पुढ़ाने बिजनिस पार्टर है? वो रहीम खान से कभी नहीं मिली थी लेकिन मैंने उनके बारे में उसे बताया था मैंने सही लाया ओ, मुझे बहुत दुख है आमिर हम पहले काफी करीब थे जब मैं बच्चा था तो वो पहले बड़े आदमी थे जिसे मैं अपना दोस मानता था मैंने उन्हें और बाबा को बाबा के स्टडी चाए पीते हुए याद किया इसके बाद खिड़की के पास सिगर्ट पीते हुए बगीचे में स्ट्रीट ब्रियल की खुश्पू से भरा हवा कई छोका आया और धुए के जुड़वा खंबो को उड़ा ले किया मुझे याद है कि तुम मुझे बता रहे थे सुरेया ने कहा, वो रुकी कितने दिनों के लिए तुम जाओगे मैं नहीं जानता, वो मुझे मिलना चाहते है क्या ये, हाँ इसमें कोई खत्रा नहीं है मैं ठीक से रोंगा सुरेया यही सवाल वो पूछना चाहती थी शादी शुदा जिन्दगी के 15 सालों में हम एक दूसरे का मन पढ़ने लगे थे मैं थोड़ा घूम कर आता हूँ क्या मुझे तुमारे साथ चलना चाहिए नई, मैं अकेले जाना चाहूँगा बिलकुल मैं गारी से गोल्डन गेट पार्क तक गया और उसके बाद स्प्रेकल्स लेक के साथ साथ पार्क के उतरी छोड तक गया यह इतवार के दिंग के खूब सुरत दोफै थी दूप पानी पर चमक रही थी जहां दरजनों चोटी नावे साइन फ्रांसिस्को की ताजी हवा के हरके जोगों के साथ तैर रही थी मैं एक बैंच पर बैठ कया मैंने कादिमी को अपने बेटे के लिए फुटबॉल उचालते देखा वो उसे बता रहा था कि वो गैंद को बगल से ना फैके उसे अपने कंधों के उपर से फैके तब मेरी नजर उपर उठी और मैंने पाया कि लंबी नीली पूँच वाला लाल पतंगों का एक जोड़ा आसमान में उड़ा है वे पेडों के बहुत उपर पार्क के पश्चिमी छोड़ पर उड़ा है थे वे पार्क के मगरीबी छोड़ पर खड़े पेडों अपवन चक्कियों के उपर नाच रहे थे मैंने रहीम खांग की बातों के बारे में सोचा जो उसने थोड़ी दे पहले फोन रखते समय कहीं थी मानो उन्हें बाद में कुछ सूजा हो फिर मैंने अपनी आखे बंद की और उससे खड़ खड़ाती हुए फोन लाइन के दूसरी तरफ देखा